YouTube channel Abhigyan online आज ही सब्सक्राइब कीजिए और रेगुलर अपडेट्स के लिए बेल आइकॉन प्रेस कीजिए। यहाँ आपको विभिन्न प्रतियोगी परीक्षाएँ जैसे रीट, PATWAR, वनपाल या VANRAKSHAK, एलडीसी, शिक्षक ग्रेड टू, GRAMSEVAK इत्यादि की तैयारी अनुभवी शिक्षकों के मार्गदर्शन में करवाई जाती है। तो आज ही अभिज्ञान_ऑनलाइन यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।
नमस्कार। नमस्कार सभी साथियों को नमस्कार। गुड आफ्टरनून। अभिज्ञान के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर आप सभी का हार्दिक अभिनंदन, हार्दिक स्वागत। राजस्थान की चित्रकला के बारे में महत्वपूर्ण प्रश्नों की एक श्रृंखला चल रही थी। आज आप लोगों के समक्ष आने वाले हैं। आज दिन तक इस चित्रकला से जो है किस प्रकार के एग्जाम में प्रश्न पूछे गए, सारे के सारे एग्जाम पैटर्न से पूछे गए क्वेश्चन हैं कि आखिर चित्रकला में जो क्वेश्चनों का लेवल रहता है वो किस प्रकार का रहता है, कहाँ से प्रश्न पूछे जाते हैं, उनके ऊपर अपन चर्चा करने वाले हैं। तो बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है सारे के सारे, सभी का स्वागत है। बिल्कुल ललितेश, आशा, स्वागत है आपका। विनीता चौधरी, सौरभ खंडेलवाल, नटखट स्वाति, सभी प्यारे विद्यार्थियों का स्वागत है, मोस्ट वेलकम है। चलो देखते हैं आज का हमारा पहला क्वेश्चन। और पहला क्वेश्चन ये है, आर एस प्री 2013 और 2015 में पूछा हुआ क्वेश्चन है। और क्वेश्चन क्या है तो देखिएगा, जमुना दास, छोटे लाल, बख्शा राम, नंदलाल चित्रकार की किस शैली से संबंध था? ये जो सारे के सारे चित्रकार थे, यानी कि अगर बात करें जमुना दास की, छोटे लाल की, बख्शा राम की, नंदलाल की, तो ये सारे के सारे चित्रकार जो है किस चित्र शैली से संबंधित थे? झालावाड़ शैली, अलवर शैली, बीकानेर शैली या मारवाड़ शैली? सीधा सीधा एग्जाम में यही प्रश्न का पैटर्न रहता है। तीन चार चित्रकारों के नाम आते हैं और तीन चार चित्रकारों में से किसी एक चित्रकार का नाम आपको चयन करना होता है। बिल्कुल स्वागत है सभी का। दूसरा बता रहे हैं, कुछ विद्यार्थी अलवर बता रहे हैं, कुछ बीकानेर बता रहे हैं। Surya Singham B, Krishna C, Devraj B B, good afternoon. हाँ बिल्कुल Pankaj good afternoon. Cornwallis B, चलो, सभी विद्यार्थियों ने अधिकतर बी बताया, तो बिल्कुल बी सही है। अलवर शैली जो है, अलवर शैली, अलवर चित्र शैली के ये सारे के सारे जमुनादास, छोटेलाल, बक्साराम, नंदलाल, ये सारे के सारे चित्रकारों का संबंध किससे है? तो इनका संबंध है अलवर शैली से। अलवर शैली जो है, अलवर शैली का स्वर्णकाल माना जाता है बन्ने सिंह का काल। यहाँ के एक राजा हुए थे जिनका नाम था विनय सिंह या बन्ने सिंह, उनके काल में सबसे ज्यादा चित्र बनाए गए थे। गुलिस्ता चित्र का संबंध इसी अलवर शैली से है। गुलिस्ता के जो चित्र हैं या शेख जादी के जो चित्र हैं, गुलिस्ता या शेख जादी के जो चित्र हैं इसी शैली से संबंधित है और इस अलवर शैली को हमारे राजस्थान की अश्लील चित्र शैली के नाम से जाना जाता है। तो बिल्कुल अलवर चित्र शैली जो है ये सारे के सारे चित्रकारों का संबंध किससे है? अलवर शैली से। यानी कि आपको जो है ऐसे तीन चार नाम मिलेंगे एक साथ और तीन चार नाम में से आपको क्या करना है, देखना है। एक नाम नहीं मिलेगा, हमेशा तीन चार नाम एक साथ मिलते हैं। अगला प्रश्न देखिएगा, रामा नाथा छज्जू सेफू चित्रकला की किस शैली से संबंधित है? ये सारे के सारे नाम देखिएगा, रामा नाथा छज्जू सेपू चित्रकलाकार जो है सारे के सारे इनका संबंध किस शैली से है? अलवर शैली से, जोधपुर शैली से, मेवाड़ शैली से या जयपुर शैली से? कौन सी चित्र शैली से इन सब का संबंध है? रामा जी का, नाथा जी का और सेपू, छज्जू, इन सब का। PATWAR 2015 का प्रश्न है। PATWAR 2015 में ये क्वेश्चन पूछा हुआ है कि इन सब जो चित्रकार हैं, इन सारे के सारे चित्रकारों का संबंध किस शैली से है? बिल्कुल बहुत ही सुंदर सा प्रश्न है। इस प्रश्न का जवाब सभी विद्यार्थियों को आ जाना चाहिए क्योंकि ये इतना कोई कठिन क्वेश्चन है नहीं। हाँ बिल्कुल, इसमें क्या किया इन्होंने, नामों को शॉर्ट कर दिया। इनका नाम क्या है तो रामदास, नाथ, नाथदास, नारायण दास, छज्जू, सेफू खां, ये जो है बीसन सिंह, ये सारे के सारे जो है, ये सारे के सारे चित्रकार कहाँ के हैं? तो ये सारे के सारे चित्रकार हैं जोधपुर के। बिल्कुल जोधपुर चित्रशैली, और ये सारे के सारे किनसे हैं? तो जोधपुर चित्रशैली के चित्रकार हैं। PATWAR 2015, PATWAR 2015 के बाद अभी तक PATWAR का एग्जाम हुआ नहीं है, एक पेपर होना था वो भी रुका हुआ है। तो ये देखिएगा, मैंने अभी आपको क्या कहा कि ज्यादातर चित्रकारों के नाम पूछे जाते हैं। हाँ बिल्कुल, थांडाई लकी कहने पोपा भाई की पोल से प्रणाम, प्रणाम भाई। राजस्थानी चित्रकला को विशुद्ध रूप से भारतीय है ऐसा किसने कहा था? महिला पर्यवेक्षक 2015, ये प्रश्न आया हुआ है महिला पर्यवेक्षक 2015 में कि किसने जो है राजस्थानी चित्रशैली को विशुद्ध रूप से भारतीय बताया था। राजस्थानी चित्रशैली को विशुद्ध रूप से भारतीय चित्रशैली किसने बताया था? Lawrence William, Patrick Lawrence, Cedric Khan या मनोहर स्वामी? किसने जो है उसे शुद्ध रूप से भारतीय बताया? विशुद्ध का मतलब ही क्या होता है? शुद्ध रूप से भारतीय बताया था। हाँ बिल्कुल, भाटी और दास ये जोधपुर शैली की विशेषता है, प्रियंका यादव कह रहे हैं। बिल्कुल भाटी दास जो है ये ज्यादातर अपने जोधपुर शैली में मिलते हैं। छज्जू भाटी ये सारे के सारे जोधपुर शैली में मिलेंगे। बिल्कुल।
विलियम, लॉरेंस विलियम बता रहे हैं, कुछ विद्यार्थी इसमें डी बता रहे हैं, ज्यादातर विद्यार्थी इसमें ए व बी का चयन कर रहे हैं। चलो देखते हैं किसने इसको विशुद्ध रूप से जो है, देखिए महिला पर्यवेक्षक में पूछा हुआ क्वेश्चन है, क्वेश्चन बहुत ही सुंदर लेवल है इस क्वेश्चन का। और ये जो इस प्रकार जो है ना, ये चित्रशैली जो टॉपिक है, ये हमारे अधीनस्थ मंत्रालय सेवा चयन बोर्ड का सबसे फेवरेट टॉपिक है। अधीनस्थ मंत्रालय सेवा चयन बोर्ड का सबसे फेवरेट टॉपिक है ये। और इसमें जो है ज्यादातर वो चित्रकारों के नाम पूछते हैं, चाहे उन्होंने PATWAR लिया हो, GRAMSEVAK लिया हो, जितनी भी हमारी विगत प्रतियोगी परीक्षाएं अगर आप उठा के देखो देखिए तो उन सारी की सारी प्रतियोगी परीक्षाओं में अधीनस्थ मंत्रालय सेवा चयन बोर्ड का सबसे फेवरेट अगर कोई क्वेश्चन बनता है तो वो चित्रकला से बनता है। चित्रकला से उनके पता नहीं कौन सा ऐसा लगाव जुड़ा हुआ है कि चित्रकला से एक ना एक क्वेश्चन जरूर डालेंगे। और सभी विद्यार्थियों ने सही चयन किया है लॉरेंस विलियम। लॉरेंस विलियम ने जो है, लॉरेंस विलियम ने क्या बताया था, राजस्थानी चित्र शैली को जो है विशुद्ध रूप से भारतीय बताया। और इन्होंने ये बताया था कि राजस्थानी चित्र शैली का भारतीय चित्र शैली में सबसे बड़ा योगदान है। अगर भारत की चित्रकला विश्व विख्यात हुई, विश्व में प्रसिद्धि मिली है, तो उसमें जो है नब्बे प्रतिशत हिस्सेदारी जो है, नब्बे प्रतिशत हिस्सेदारी किसकी रही है, तो राजस्थानी चित्र शैली की। भारत में जो चित्रकला है उसमें सबसे महत्वपूर्ण योगदान राजस्थानी चित्रकला का माना है। किसने माना, तो लॉरेंस विलियम ने माना था। मोस्ट इंपोर्टेंट है बिल्कुल। जयपुर राज्य के कारखाने का नाम जहां कलाकार चित्र लघु चित्र बनाते थे। जयपुर के अंदर एक कारखाना है जहां के कलाकार जो है लघु चित्र बनाते थे। क्या कहलाता है वो? तोपखाना, सूरत खाना और सूत खाना और जवाहर खाना। कहां पर जो है जयपुर के चित्रकार लघु चित्र बनाते थे? बिल्कुल चंबल की घाटी का चित्ता कह रहा है मेरा सही है। पुखराज जी बिल्कुल जोधपुर नगरी से प्रणाम, प्रणाम भाई पुखराज। रिजवान गुड आफ्टरनून रिजवान। नटखट स्वाति नमस्कार। अर्जुन मैसेज कर देना, किसको करना है भाई अर्जुन? चलो जल्दी से जल्दी इस क्वेश्चन का जवाब दीजिए अगले क्वेश्चन का। जयपुर राज्य के कारखाने का नाम जहां चित्रकार यानी कलाकार चित्र और लघु चित्र बनाते थे। यहां पर जो है आपको आदम कद के चित्र देखने को मिलेंगे, यहां पर लघु चित्र भी देखने को मिलेंगे। आदम कद के चित्र भी अपने को देखने को मिलते हैं और लघु चित्र भी देखने को मिलते हैं। बिल्कुल सही बता रहे हो सी, यानी कि एक तो मिलते हैं यहाँ पर लघु चित्र और एक मिलते हैं यहाँ पर आदम कद के चित्र। लघु चित्र का मतलब जैसे अगर मनुष्य का भी चित्र है तो एक पासवर्ड साइज का चित्र यानी कि छोटा चित्र होता है ना। जैसे अपन कहीं फॉर्म भरने जाते हैं तो फॉर्म भरने जाते हैं तो अपने को इसे पासपोर्ट साइज का छोटा चित्र मांगते हैं, छोटा फोटो मांगते हैं, यानी यहां तक का मांगते हैं। और उसमें दोनों कान वान ऐसे एकदम व्यवस्थित आने चाहिए, यूं कान वान नहीं आ रहे हैं तो वो मान्य नहीं होता है। लेकिन अगर मान ले अपनी कोई सगाई वगाई की बात है तो फिर अपना यूं थोड़ी शकल यकल यहाँ से देखेंगे, टांगे वांगे भी देखेंगे। बहुत बार तो सगाई वाले आते हैं चला के भी देखते हैं, चाल क्या उधर से थोड़ा चल के आओ कि सही चल रहा है कि नहीं चल रहा है, मतलब सही चल रहा है तो फिर बाद में सगाई पक्की होती है। इसका मतलब क्या होता है, कुछ जगह अपनी को पूरी चीज पूरा दिखाना पड़ता है मामला, कुछ जगह जो है ट्रेलर से ही काम चल जाता है। तो फॉर्म भरते समय ट्रेलर से काम चल जाता है, लेकिन सगाई वगाई के टाइम शादी करते समय जो ना पूरा का पूरा मामला दिखाना पड़ता है।
तो यहाँ पे जो है ना, यहाँ पे सूरत खाना में क्या होता था, छोटी साइज़ के फ़ोटो भी बनते थे, बड़ी साइज़ के फ़ोटो भी बनते थे। आदम कद के क्या होते हैं, सिर से लेकर पाँव तक के, सिर से लेकर पाँव तक के जो चित्र होते थे उनको क्या कहते थे, आदम कद के चित्र। आदम कद का मतलब पूरे के पूरे कद के फ़ोटो। हाँ, तो बिल्कुल सूरत खाना कहाँ पे है, ये सूरत खाना जयपुर में है। कभी आना, आपको जो है सूरत खाने की झलक दिखाएँगे। और सूरत खाना बहुत ही सुंदर सूरत खाना है। आज फोटो वगैरह नहीं ला पाए थे, बाकी मैं आपको सूरत खाना यहीं वहीं से बैठे बैठे ऑनलाइन दिखा देता। तो प्यारे विद्यार्थियों, सूरत खाना जो है जयपुर में है, जहां पर छोटे कद के और बड़े कद के दोनों चित्र मिलते हैं। किशनगढ़ चित्र शैली का जो ना प्रसिद्ध चित्रकार कौन थे, ये आरपीएससी सेकंड ग्रेड में पूछा हुआ है 2013 में। आरपीएससी सेकंड ग्रेड 2013 का क्वेश्चन है। किशनगढ़ शैली का प्रसिद्ध चित्रकार नागरीदास, रामलाल, अल्ली राजा और हसन। लड़ाकू विमान अंतरिक्ष केंद्र के केव, केवल प्रणाम सर जी। ओह, अंतरिक्ष से भी प्रणाम आ रहा है, बिल्कुल भाई प्रणाम आपको भी। नागरीदास, लड़ाकू विमान कह रहे हैं, नागरीदास है इसमें तो ए होंगे, बिल्कुल नागरीदास। ये जो है ना देखिएगा, किशनगढ़ चित्र शैली का जो स्वर्णकाल माना जाता है, ये सावंत सिंह का स्वर्णकाल माना जाता है। यहाँ के राजा हुआ करते थे जिनका नाम था सावंत सिंह। और सावंत सिंह जो है, सावंत सिंह बाद में क्या बन जाते हैं, अपना नाम बदल देते हैं और भगवान श्री कृष्ण के उपासक थे, इसलिए अपना नाम नागरीदास कर देते हैं। और ये स्वयं भी चित्रकारी करते हैं। इसके अलावा यहाँ पर बहुत सारे चित्रकार थे, अमरचंद थे, इसके अलावा यहाँ पर निहाल चंद थे, मोर ध्वज थे, और इसके अलावा यहाँ पर भी छज्जू थे, छोटू थे, बहुत सारे चित्रकार थे। लेकिन मेन जो है नाम आता है नागरीदास का, क्योंकि रामलाल, अली रजा, हसन, ये सारे के सारे चित्रकार जो है, इन सारे के सारे चित्रकारों का संबंध बीकानेर से है, तो यहाँ पर इनका कोई संबंध है नहीं। तो बिल्कुल आप सभी विद्यार्थियों ने सही जवाब दिया है नागरीदास। पक्षियों का महत्व देने वाली चित्र शैली, कहां पर सबसे ज्यादा पक्षियों के चित्र बने हुए हैं? पक्षियों का महत्व देने वाली चित्र शैली कौन सी है? आरपीएससी 2010 का क्वेश्चन है, यानी कि छोटे छोटे पक्षियों के चित्र बने हुए हैं, जिसे पक्षियों की शैली के नाम से भी जाना जाता है, जिसे अपन पक्षियों की शैली भी कहते हैं। कौन सी चित्र शैली जो है जिसे पक्षियों की शैली के नाम से जाना जाता है? आरपीएससी सेकंड ग्रेड 2010 का क्वेश्चन है। जल्दी से सटाक से जल्दी से जवाब दे दीजिएगा। पक्षियों की शैली ए बता रहे हैं बूंदी, बूंदी, बूंदी। तो देखिएगा कल जो मेरे क्वेश्चन थे उन क्वेश्चनों में आप लोगों की हवा ही नहीं लग रही थी, मतलब सारे क्वेश्चन जो है ऊपर से जा रहे थे, बाउंस हो रहे थे, एक भी क्वेश्चन पे आप चौका छक्का नहीं मार पा रहे थे। आज सारे क्वेश्चन पे सारे विद्यार्थी या तो चौका या छक्का, रन दौड़ने का तो काम ही नहीं है, मतलब सीधा बाउंड्री, सीधा द धन द धन द धन, टक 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 चारों तरफ खेल रहे हो। तो बिल्कुल, क्योंकि एग्जाम में पूछे हुए क्वेश्चन बड़े आसानी से अपन हल कर लेते हैं, क्योंकि बार-बार वो पेपर बार-बार हमारे सामने आते हैं और बार-बार चीजें सामने आती हैं, तो कुछ चीजें हम आराम से याद कर लेते हैं। तो आपको ये क्वेश्चन लाने का मुख्य उद्देश्य ये था कि आप पेपर का पैटर्न भी समझ सके कि आखिर पेपर में आरपीएससी किस प्रकार से प्रश्न पूछती है, क्या होता है। तो बिल्कुल बूंदी चित्र शैली जो है प्यारे विद्यार्थियों, बूंदी चित्र शैली जो है इसमें सबसे ज्यादा पक्षियों के चित्र हैं, इसे पक्षियों की शैली के नाम से भी जाना जाता है। बूंदी शैली के बारे में आगे अपन विस्तृत चर्चा करेंगे।
अगला प्रश्न, निहाल चंद किस चित्र शैली का चित्रकार था? बड़ा शानदार प्रश्न है, कोई दिक्कत आएगी नहीं किसी भी विद्यार्थी को। ये भी आरपीएससी सेकंड ग्रेड 2010, क्योंकि सेकंड ग्रेड जो भर्ती है ना, सेकंड ग्रेड में दो पेपर होते हैं। एक पहला पेपर होता है जो पूरा का पूरा जीके का होता है, जिसमें उनके राजस्थान जीके, इंडिया जीके और मनोविज्ञान और पॉलिटिकल साइंस यही आता है और कुछ नहीं आता है। और दूसरा पेपर उनके सब्जेक्ट का होता है, तो राजस्थान जीके का बहुत ज्यादा वेटेज होता है, हर टॉपिक में से दो दो तीन तीन क्वेश्चन डाल देते हैं, बहुत ज्यादा उनका राजस्थान जीके का वेटेज रहता था। और 2010 में तो 60% जो है केवल राजस्थान जीके आता था, इतना ज्यादा वेटेज था राजस्थान जीके का। तो बहुत ज्यादा क्वेश्चन अपने को जो है देखने को मिलते हैं। तो बिल्कुल सभी विद्यार्थी सही बता रहे हैं, किशनगढ़ चित्र शैली, किशनगढ़ चित्र शैली के थे निहाल चंद जी, और इन्होंने किसका चित्रण किया तो बनी ठणी का जो चित्रण है, बनी ठणी का चित्रण इन्होंने किया था। मोस्ट इंपोर्टेंट है, किशनगढ़ चित्र शैली के प्रमुख चित्रकार थे निहाल चंद। चावंड शैली के प्रसिद्ध चित्तेरे नसीरुद्दीन ने रागमाला का चित्रण किस शासक के संरक्षण में किया था? यह भी आरपीएससी सेकंड ग्रेड 2010 का क्वेश्चन है। देखो कितने क्वेश्चन आ गए आपके सामने, द धमाधम द धमाधम क्वेश्चन ही क्वेश्चन आरपीएससी सेकंड ग्रेड के। तो देखिएगा ये भी एग्जाम में पूछा हुआ क्वेश्चन है, बहुत शानदार क्वेश्चन है। रागमाला ग्रंथ, और रागमाला ग्रंथ के बारे में आप सभी प्यारे विद्यार्थियों ने बताया भी था कि जोधपुर में भी है ये रागमाला ग्रंथ, और रागमाला ग्रंथ जोधपुर, इसके अलावा जो है चावंड और इसके अलावा बूंदी, तीन जगह अपने को रागमाला ग्रंथ जो है चित्रित ग्रंथ देखने को मिलता है। जोधपुर में जो है, जोधपुर में वीर जी ने रागमाला ग्रंथ की रचना करी थी 1623 में। तो यहां पर क्या होगा, अमर सिंह प्रथम, बिल्कुल अमर सिंह प्रथम, बहुत ही आसान सा सवाल था ये तो। अमर सिंह प्रथम के काल में जो है, अमर सिंह प्रथम के काल में नसीरुद्दीन ने रागमाला ग्रंथ की रचना करी थी। और कब करी तो ये 1605 ईस्वी में जो है, 1605 ईस्वी में इन्होंने रागमाला ग्रंथ की रचना करी थी। 1605-6 में जो है, 1605-6 में इन्होंने रागमाला ग्रंथ की रचना करी थी। उस समय कौन राजा थे तो उस समय राजा थे अमर सिंह। प्रसिद्ध चित्रकर्ती ढोला मारू, प्रसिद्ध चित्रकर्ती ढोला मारू की शैली है जोधपुर शैली, अजमेर शैली, बीकानेर शैली, किशनगढ़ शैली। ढोला मारू जो है, ढोला मारू चित्रकृति, ढोला मारू चित्रकृति का संबंध जोधपुर से है, अजमेर से है, बीकानेर से है या किशनगढ़ से है। ढोला मारू की एक बहुत शानदार लव स्टोरी है, आपको ढोला मारू के बारे में हल्का सा बताएंगे कि ये कैसे ये ढोला और मारू का जो है विवाह होता है, कैसे क्या होता है। ये बता रहे हैं जोधपुर, बिल्कुल देखिएगा ढोला मारू जो है, ढोला मारू चित्रकृति जो है, ढोला मारू चित्रकृति अपने को कहां देखने को मिलते हैं तो ये जोधपुर में देखने को मिलते हैं। लेकिन ढोला मारू है क्या रियल में, तो आप लोगों को शायद मैंने एक बार पहले भी बताया था, फिर भी आप लोग और समझ लीजिएगा ढोला मारू है क्या। तो ये ढोला जो है, ये ढोला और मारू देखिएगा, यहाँ पे है बीकानेर, और बीकानेर में जो है एक स्थान हुआ करता था और अभी भी है पुंगल। और पहले इसको पुंगल को एक देश कहते थे और इसका नाम क्या हुआ करता था तो पुंगल देश। और पुंगल देश के एक राजा थे, यहाँ पर भयंकर अकाल पड़ा और भयंकर अकाल के कारण जो है ये राजा यहाँ से क्या हुआ कि यहाँ से छोड़कर यहाँ अजमेर आ जाते हैं। और अजमेर में एक झील है, एक झील आपने नाम सुना होगा पुष्कर झील। इस पुष्कर झील के किनारे आकर वो रहना प्रारंभ करते हैं। तभी यहाँ पर है नरवर, यहाँ पे है नरवर। नरवर कहाँ पे है तो नरवर है एमपी। और नरवर एमपी के राजा जो है, यहाँ के राजा एक बार क्या करते हैं, ये जो है पुष्कर घूमने जाते हैं, क्योंकि पुष्कर कोई आज से नहीं है, पुष्कर हजारों सालों से हिंदुओं का तीर्थ स्थल बना हुआ है। हिंदुओं का सबसे बड़ा तीर्थ स्थल पुष्कर माना जाता है। तो यहाँ के राजा जब घूमने जाते हैं तो ये पुंगल देश के एक राजा थे, वो भी अपने पूरे परिवार को लेकर इस पिछोला झील के, इसके पुष्कर झील के किनारे आकर बस जाते हैं। जब वो यहाँ आकर बसते हैं तो अपनी एक छोटी सी बेटी को लेकर आते हैं जिसका नाम हुआ करता था मारू। और इधर से जो है नरवर के राजा गए थे तो ये अपने पूरे परिवार के साथ गए थे। इनका एक छोटा बेटा था जिनका नाम था ढोला। तो ये भी यहाँ पर जा पहुंचे। जब ये लोग यहाँ पर गए तो इन दोनों देशों के राजाओं की एक दूसरे से मुलाकात हो जाती है। दोनों ने एक दूसरे को देखा और देखते ही इन दोनों की जो है बहुत अच्छी मुलाकात हुई। मुलाकात हुई, हाय हेलो किया, hi hi how are you, I am fine, you are, I am भी फाइन, कि आप कहाँ से हो? इन्होंने कहा I am Pungal देश से, कि you are I am जो है नरवर देश से। इन्होंने कहा अच्छी अंग्रेजी, अंग्रेजी अच्छी बोल लेते हो। हाँ बस अंग्रेजी आप बोल रहे हो तो हम भी अच्छी अंग्रेजी बोल ही लेते हैं। दो चार अंग्रेजी में और पूछा तो इन्होंने कहा रहने दो, अंग्रेजी इतनी नहीं आती है। अब क्या हुआ कि इन दोनों की बातचीत हुई तो ये छोटे छोटे से थे उस समय। ये मारू जो है, ये मारू डेढ़ साल की थी और उस समय ये ढोला जो है प्यारे विद्यार्थी, ढोला था तीन वर्ष का। अब ये दोनों आराम से घूम रहे थे, ढोला मारू दोनों खेलने लगे थे। दोनों खेल रहे थे तो खेलते खेलते इन दोनों राजाओं की नजर दोनों बच्चों पर पड़ी। दोनों छोटे छोटे बच्चे थे, दोनों के ऊपर नजर पड़ी और जैसे ही नजर पड़ी इन दोनों ने सोचा यार छोटे छोटे बालक ठीक है ये। तो इन दोनों ने सोचा कि यार क्यों ना हमारी दोस्ती तो हो ही गई है, इस दोस्ती को अपन रिश्ते में बदल देते हैं। इन्होंने कहा हाँ यार रिश्ते में बदलना ठीक रहेगा, हमेशा हमेशा अगले परमानेंट अपन रिश्तेदार बन जाएंगे, ताकि अपन बातचीत करते रहेंगे। दोस्ती में तो क्या पता तुम वापिस चले जाओगे, मैं वापिस चला जाऊंगा, अपनी मुलाकात होगी या नहीं होगी, लेकिन रिश्तेदारी हो गई तो आपका भी आना जाना लगा रहेगा। इन्होंने कहा ठीक है, काम करते हैं, इन दोनों की सगाई कर देते हैं। नरव पुंगल देश के राजा ने कहा सगाई की क्या बात, शादी कर देते हैं, पागल हो रहे हो क्या, इतने तो आ ही गए हैं, कौन बाराते लाएगा, कौन इतने झंझट करेगा, पना दो और काम खत्म करो। तो ये ढोला जो है, ढोला उस समय तीन साल का और मारू डेढ़ साल की, दोनों ने पकड़िया और दोनों को बढ़िया कपड़े वपड़े पहनाए, एकदम टीटी बनाया और दोनों को टीटी बना के अग्नि के जो है फेरे दिला दिए। और पहलो फेरो लेवे मारी बनड़ी, फेरा वेरा दिलाया, दो चार पांच सात फेरे हुए और फेरे वेरे होने के बाद ये अपने परिवार को लेकर वापिस इधर। अब डेढ़ साल की बच्ची को तो क्या ससुराल लाएंगे क्या, नहीं लाएंगे, और ये अपने माता पिता के साथ यहीं से वापिस पुंगल देश। समय का चक्र चलता रहा, चक्र चलता रहा, इधर जो है इधर पुंगल भी बड़ी, इधर जो है ये मारू भी बड़ी हो गई, इधर ढोला भी बड़ा हो गया।
अब ढोला बड़ा होता होता आपके जितना बड़ा हो गया, लेकिन ये नरवर के राजा के मन में एक कपट आ गया था। इन्होंने सोचा यार कहीं के ये धूड़ा तमाशा है, इधर तो आंधियां चलती है, इतना कौन धूले में जाएगा, अपन एक काम करते हैं, अपने पुत्र का जो विवाह रिश्ता उधर नहीं रखते, अपन इधर ही कोई मालवा अलवा की राजकुमारी और देख लेते हैं। इनके पिताजी ने इनके बेटे को बताया ही नहीं। इनका बेटा बड़ा हो गया, इनके बेटे ने कहा पापा ब्याह करो, ब्याह करो, पापा ब्याह करो, ब्याह करो। पापा को ठीक है बेटा तारी शादी वादी करा, एक काम कर लड़की वड़की देखा। इन्होंने यहाँ लड़कियां वड़कियां सर्च करना शुरू किया। मालवा की एक राजकुमारी देखी जिसका नाम था मरवण। अब मरवण को देखा, उन्होंने कहा देख बेटा मरवण कैसी लग रही है? अरे पापा एकदम मस्त, शादी के लिए ठीक है, करवा दो मरवण से शादी। पापा ने कहा ठीक है, मरवण तेरे को अच्छी लगी? हाँ पापा एकदम मस्त है मरवण, करवाओ आप तो शादी, इसमें क्या सोचना है। मरवण के साथ जो इनके पापा ने क्या करा कि इसकी ढोला की शादी वादी करा दी। अब जैसे ही ढोला की शादी वादी कराई, सो ढोला आराम से वैवाहिक जीवन बिता रहा है। इधर मारू बड़ी हो गई। अब मारू के पापा संदेश भेजे। अब संदेश आवे यहाँ नरवर और राजा पहले संदेश वालों को रास्ते में निपटा दे। इनके बेटे तक कोई संदेश जाने ही नहीं दे रहा था। मारू ने सोचा यार मेरे गुलाब जामुन को आखिर हुआ क्या, मेरा गुलाब जामुन आखिर मेरे को क्यों बात नहीं कर रहा है, मेरे पास क्यों नहीं आ रहा है। अब क्या हुआ, एक दिन ये मारू बेटी बेटी सोच रही थी एक काम करता हूं मैं खुद ही खत भेज देती हूँ। इन्होंने खत लिखकर जो है एक लड़की के साथ खत भेज दिया और ये खत कहा कि सीधा किसी के पास नहीं जाना चाहिए, मेरे ढोला के पास जाना चाहिए कि मेरा ढोलू ही उसको पढ़े। और सीधा वो खत जो है ढोलू के पास चला गया। ढोलू का अच्छा वैवाहिक जीवन चल रहा था। ढोलू ने खत पे लिख रखा था, हाय ढोलू, मैं तेरी मारू, मैं तुमसे तुम्हारे से साथ शादी हुई थी, ये हुआ था, ये हुआ था, मतलब सारा का सारा वर्णन उन्होंने लिख दिया। उनका क्या भाई साहब ये कैसे हो सकता है। ढोला अपने पापा के पास, हाय डेड, कि हाय हाय बेटा, कि डेड ये क्या मामला है, कि क्या बेटा क्या मामला है, कि डेड मेरी शादी वादी हो रखी है, आपने मेरे से झूठ बोला है और आपने ये कहा था कि मेरी शादी नहीं हो रखी है, जबकि मेरी शादी बाल्यावस्था में मेरी शादी करवा दी गई। कि हाँ बेटा तुम्हारी शादी हुई पर वहां कहा धूले उड़े में जाएगा, क्या करेगा, देख मरवण है, आराम से मस्त रहे। उन्होंने कहा नहीं पापा, एक बार मैं उस लड़की को देखना चाहता हूँ, एक काम करूंगा मैं पहले उसको देखूंगा, अगर मेरे को पसंद नहीं आई तो मरवण ठीक है, पसंद आ गई तो मैं उसको भी लेकर आऊंगा। उनका ठीक है देख ले तू। अब इन्होंने जो है नंबर वंबर दिए, वीडियो कॉल किया, वीडियो कॉल पे बात हुई और वीडियो कॉल में उनको अच्छी लगी। उन्होंने कहा यार सेल्फी का कमाल भी हो सकता है, क्योंकि आजकल क्या है कि कैमरे की क्वालिटी का भी थोड़ा फर्क पड़ता है, ओरिजिनल में देख लेना चाहिए। तो उन्होंने सोचा यार फोन में अगर इतनी सुंदर है तो एक बार चल के ही देखते हैं। इधर मरवण का दिमाग खराब होने लगा। मरवण सोची यार ये जो है कुल मिला के कुछ ना कुछ मामला गड़बड़ करेगी, क्योंकि लड़की भूखी प्यासी गरीबी में रह लेती है लेकिन सोतन सहन नहीं कर सकती, सोतन किसी से सहन नहीं होती। अब मरवण को पता चला कि मेरे तो सोतन आ जाएगी, फिर मामले ही गड़बड़ है। इन्होंने सोचा अब क्या करें, कुछ भी करके इनको रोकना है। अब ये जो है अपने घोड़े पर बैठे और घोड़े पर बैठकर जो है उनको लेने के लिए, मारू को लेने के लिए रवाना होने लगे। और जैसे ही रवाना होने लगे मरवण आ गई। मरवण ने उनका हाथ पकड़ लिया, हाथ पकड़ के प्लीज ना मत जाओ ना।
अब इतना प्यार से कह रही प्लीज मत जाओ ना, मत जाओ, तो उन्होंने कहा ठीक है रे यार, इतना प्यार से कह रही है, काम करते नहीं जाते हैं। उन्होंने जाने से मना कर दिया और जैसे ही जाने से मना किया, मरवण खुश, ढोला भी खुश। सोए ढोला को अब सपने आए बार बार मारू के, मारू क्या कर रही होगी, जाने कैसी दिखती होगी। जब तक अगर अपनी सगाई हो जाती, शादी हो जाती, अगर गुलाब जामुन को नहीं देखे तो बार बार मन में वही विचार आते हैं, लड्डू तो फूटते हैं कि जाने वो कैसी दिखती होगी। तो इनके मन में भी ऐसे ही कि जाने कैसी दिखती होगी, एक बार तो देखने की इच्छा है उनका। ठीक है, वो रात को जो है 3-4 बजे उठी, बेचारी खराटे ले रही, जोर जोर से, जोर जोर से खराटे ले रही, तो वो उठी रात को और रात को उठ के अपने ऊंट पे बैठ के, घोड़े को छिपा दिया तो ऊंट पे बैठकर रवाना। और जैसे यहाँ पर रवाना हुए, खत लिख दिया कि तुम्हारा जो है सोना सजन आ रहा है तुम्हें लेने के लिए। इधर बुढ़िया नगरी वगरी को सजा दिया, पुंगल को, गाने वाने चल रहे, मेरा सोना सजन आ रहा है, वह ठीक है। तो इस प्रकार इनका बहुत भव्य स्वागत किया। लड़कियां वड़कियां भाग भाग आई, जी जू जी जू जी जू। उन्होंने कहा यार इतना शानदार मारवाड़ में हमारा भव्य स्वागत, मतलब अपन जबरदस्ती ये एमपी एमपी के मरवड़ अरवड़ के चक्कर में पड़े थे। इधर देखो इतनी सुंदर सुंदर और इतनी बढ़िया आवाज है, इतना प्यार से बोलते हैं मारवाड़ के, आओ सा जी जू जी जू, खुश हो गई ये तो खतरनाक तरीके से। और इनकी खुशी का कोई ठिकाना नहीं था। इन्होंने क्या किया, इन्होंने कहा कि ठीक है अब आए हैं। और जब उन्होंने उनका स्वागत किया और पहली बार जब उन्होंने मारू को देखा ना, तो ये ढोला देखते ही रहा। ढोला का कानों धुआं निकलबो शुरू, आंखों से जो है, आंखों से पता नहीं क्या क्या होने लग गया। और ढोला जो है, ढोला इतना खुश हुआ कि मेरी इतनी सुंदर पत्नी, मैं पता नहीं कहाँ पे इधर उधर। हाँ, तो अब ये ढोला खुशी के मारे जो है, ढोला ने क्या किया था, ढोला ने जो है खुशी के मारे उन्होंने कहा कि अब मैं तुझे साथ ले जाऊंगा। उसके बाद जो है ये ढोला इनको लेकर आता है। एक बार एग्जाम में इनके बारे में, ढोला के बारे में पूछा कि ढोला का विवाह हुआ उस समय ढोला कितने साल का था, 3 साल का था। और अब ये पूछ सकते हैं कि उस समय जो है मारू कितने साल की थी, तो 1.5 साल की। तो आप इनकी दोनों की एक लव स्टोरी समझे होंगे मेरी भावना को, बहुत अच्छी लव स्टोरी थी इन दोनों की। तो ऐसे ऐसे करके ऐसे ऐसे ढोला मारू का एक प्रेम प्रसंग भी था। चलो आगे देखते हैं। निहाल चंद किस चित्र शैली का कलाकार था? ये प्रश्न तो आ गया है, निहाल चंद जो है किशनगढ़ चित्र शैली का। चलो अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। पशु पक्षियों का महत्व देने वाले स्कूल ऑफ पेंटिंग का नाम क्या है? पशु पक्षियों का महत्व देने वाले स्कूल ऑफ पेंटिंग का नाम क्या है? अगले प्रश्न का जल्दी से जवाब दीजिएगा। बिल्कुल एक बार देखो 600 विद्यार्थी देख रहे हैं, लाइक बहुत कम विद्यार्थियों ने कर रखा है, 200-300 विद्यार्थी भी लाइक नहीं कर रहे, पता नहीं लाइक करने में इतनी कंजूसी क्यों है। एक बार जल्दी से क्लास को लाइक कर दीजिए और शेयर कर दीजिए सभी मित्रों के पास। सारे एग्जाम में पूछे हुए क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। एक बार जल्दी से क्लास को लाइक करो और शेयर करो। पशु पक्षियों का महत्व देने वाले स्कूल ऑफ पेंटिंग का नाम क्या है?
बूंदी, बिल्कुल सभी विद्यार्थियों ने सही सा चयन किया है बूंदी चित्र शैली। अभी मैंने बताया था बूंदी चित्र शैली जो है, बूंदी चित्र शैली में पशु पक्षियों के सबसे ज्यादा चित्र हैं और पशु पक्षियों की चित्र शैली कौन सी शैली को कहा जाता है? बूंदी शैली को। बूंदी में सबसे महत्वपूर्ण पशु पक्षियों के चित्र हैं, पक्षियों की शैली के नाम से फेमस है। राजस्थानी विचारधारा की चित्रकला का आरंभिक केंद्र, आरंभिक मुख्य केंद्र किसे माना जाता है? आरएस 2008 का प्रश्न है और very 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 most important प्रश्न है कि राजस्थानी विचारधारा की चित्रकला का आरंभिक मुख्य केंद्र था, क्या था? बीकानेर था, बूंदी था, जैसलमेर था या जयपुर था? इस प्रश्न का जवाब सभी विद्यार्थियों का सही होना चाहिए। इसका सभी विद्यार्थियों का जवाब सही होना चाहिए, क्योंकि ये क्वेश्चन जो है मैंने जब फर्स्ट दिन क्लास ली थी तभी बताया था। ए बीकानेर, अर्जुन कह रहे हैं बूंदी, कुछ विद्यार्थी सी जैसलमेर। देखिएगा राजस्थानी विचारधारा चित्रकला का आरंभिक केंद्र किसे माना जाता है? तो राजस्थानी विचारधारा का जो है आरंभिक केंद्र बीकानेर को माना जाता है। आरएस 2008 में ये क्वेश्चन पूछा हुआ है। बीकानेर को जो है, बीकानेर को राजस्थानी विचारधारा की चित्रकला का आरंभिक मुख्य केंद्र माना जाता है और मुख्य ये प्रश्न पूछा हुआ है आरएस 2008 में। और अगर ये पूछा जाता है कि राजस्थानी विचारधारा चित्रकला का जो है पहला केंद्र कहां स्थापित किया गया, तो पहला केंद्र जैसलमेर में स्थापित किया गया था, जहां जो है सबसे प्राचीन अपारे को चित्र या अवशेष प्राप्त हुए। लेकिन यहां पर यह पूछा गया कि आरंभिक मुख्य केंद्र था, तो आरंभिक मुख्य केंद्र क्या रहेगा प्यारे विद्यार्थियों? बीकानेर होगा। ए इसका सही विकल्प होगा। मेवाड़ के रागमाला, रसिक रसिक प्रिया का टीका, गीत गोविंद जैसे विषयों पर लघु चित्र किस शासक के काल में चरम सीमा पर पहुंचे? देखिएगा ये सारे के सारे जो चित्र हैं, ये सारे के सारे चित्र बनाए किसके काल में गए? तो राणा कुंभा के काल में। राणा कुंभा के काल में इन चित्रों का जो है निर्माण कार्य प्रारंभ हुआ। लेकिन यहाँ ये पूछा जा रहा है कि चरम सीमा पर, चरम सीमा का मतलब जो है सबसे ज्यादा ऊंचाई पर पहुंचे थे, सबसे ज्यादा जो है चित्र बने थे। जल्दी बताइएगा। बिल्कुल सभी ने सही बताया है, महाराणा जगत सिंह प्रथम। महाराणा जगत सिंह प्रथम के काल में जो है इन चित्रों का जो है लघु चित्रों का सबसे ज्यादा चरम सीमा पर पहुंचा था और इन्होंने चित्रों को संग्रहित करने के लिए चित्तेरोरी ओवरी, किसका निर्माण किया? चित्तेरोरी ओवरी। और इस चित्तेरोरी ओवरी को क्या कहा जाता है? तो इसको कहा जाता है तस्वीरारो कारखानो। तस्वीरारो कारखानो। बिल्कुल आप सभी ने सही जवाब दिया है। और अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। देखिएगा अगला प्रश्न एसआई में आया हुआ है। जिनका सपना है rajasthanpolice एसआई में जाने का, उनके लिए एक बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है कि एसआई में इस पैटर्न पे क्वेश्चन पूछे जाते थे पहले। किस शासक के काल में किशनगढ़ चित्र शैली अपने चरम पर थी? यानी किस शासक के काल में जो है किशनगढ़ शैली का सबसे ज्यादा विकास हुआ था, चरम पर पहुंच चुकी थी? महाराजा अनूप सिंह, राव सर्जन सिंह, राजा नागरीदास, राजा प्रताप सिंह। किसके काल में जो है किशनगढ़ शैली जो है चरम सीमा पर पहुंची थी, सबसे ज्यादा विकास हुआ था? हाँ बिल्कुल सभी विद्यार्थी सही बता रहे हैं, बिल्कुल नागरीदास। या तो नागरीदास मिलेगा आपको या मिलेगा आपको सावंत सिंह, और या तो आपको नागरीदास मिलेगा या सावंत सिंह नाम मिलेगा। और यहां पर जो है, यहां पर किनके सबसे ज्यादा चित्र थे प्यारे विद्यार्थियों? हाँ बिल्कुल अर्जुन, बिल्कुल गेम चेंजर, सभी विद्यार्थी सही बता रहे हो। छात्र संघ अध्यक्ष ब्रजेश गुज्जर, बिल्कुल सभी विद्यार्थियों ने सही बताया है। और यहाँ पर जो है सबसे ज्यादा किनके चित्र हैं तो महिला सौंदर्य का, मतलब महिलाओं का तो इतना ज्यादा सौंदर्य कर दिया था कि जितना होते भी नहीं है। मतलब देखो महिलाएं सुंदर होती है, मैं ऐसा नहीं कह रहा हूं कि महिलाएं सुंदर नहीं होती हैं, पर नहीं होती है उतना ज्यादा सुंदरता का वर्णन जो है अपने को कौन सी शैली में देखने को मिलता है, किशनगढ़ शैली में। और महिलाओं का सबसे ज्यादा सौंदर्य वर्णन किसके काल में हुआ तो राजा नागरीदास के। महिलाएं बहुत अच्छी होती हैं, मतलब ब्रह्मांड में सबसे सुंदर महिलाएं होती हैं, लेकिन फिर भी यहाँ पर जो है, यहाँ पर महिलाओं का कुछ ज्यादा कर दिया है। देखिएगा लड़कों के लिए आपको कहीं पर भी ऐसे ज्यादा नहीं मिलेगा कि लड़कों के लिए इतना सुंदर वर्णन वगैरह ऐसा वैसा कर रखा है, लेकिन यहाँ पे कुछ ऐसे ऐसे करके तो ज्यादा ही कर रखा है। मंडावा क्यों प्रसिद्ध है? मंडावा झुंझुनू आ चुका है, और मंडावा झुंझुनू किसके लिए प्रसिद्ध है जल्दी बताइएगा। भित्ति चित्रों के लिए, मंदिरों के लिए, अभ्यारण्य के लिए या झील के लिए? कांस्टेबल 2010 का क्वेश्चन है, rajasthanpolice में पूछा हुआ क्वेश्चन है। सबसे बड़ा झूठ, देखो ये लड़के खुश हो रहे हैं, लड़के कह रहे हैं कि सर अच्छी चीज होती है, जो सुंदर होते हैं उनके लिए कोई चित्रण करने की जरूरत नहीं होती है। हमको तो प्राकृतिक सुंदरता इतनी दे रखी है कि हमारा चित्रण नहीं किए बिना भी जो है हम सुंदर है। बिल्कुल आप सही कह रहे हो, लड़के रियल में बड़े स्मार्ट होते हैं, उनका चित्रण करने की कोई जरूरत नहीं होती है। बिल्कुल भित्ति चित्रों के लिए जो है, भित्ति चित्रों के लिए मंडावा प्रसिद्ध है। भित्ति चित्र होते क्या है तो प्यारे विद्यार्थियों, भित्ति चित्रों के नाम, भित्ति चित्र होते क्या है तो देखिएगा, जैसे ये मकान है, ये मकान है तो इस मकान के अंदर जो है, इस मकान के अंदर क्या कर देते थे अपन, क्या कर देते थे, भित्ति चित्रण कर देते थे परमानेंट। जैसे आपने जो है कभी भी देखा होगा वो प्लास्टर करते हैं, वो जो सीमेंट उमेंट लेते हैं, सीमेंट से अच्छे से यूं चुनाई करी और एकदम बढ़िया क्लियर किया और अपन गए और उसके अंदर कोई डिजाइन बना दी, ये लो सर ये डिजाइन बना दी, और इस प्रकार की डिजाइन बना दी, वो डिजाइन परमानेंट रहती थी, हमेशा हमेशा के लिए स्थायी कर दी जाती थी। ऐसी डिजाइन को जो है, ऐसी डिजाइन को क्या कहते हैं अपन, भित्ति चित्र कहते हैं।
आपने कभी भी ऐसे चित्रण आपको देखा होगा जैसे कोई सड़क के किनारे पुल वगैरह बन रहे हैं, जैसे वो बेचारा पुल बना के गए, ये सड़क के किनारे जो है ये ऊंचा पुल, फिर वहां पे लंबी सी लाइन खींची और फिर जो है वो जैसे ऐसे बना के गए और अपन लोग जाते और अपन लोग क्या करते थे, सीमेंट वो जैसे शाम के टाइम पे चुनाई करके गए, अपन जाते थे यहाँ पे लिख देते थे लादी का बींद लादू, ऐसे कुछ भी लिख के आ जाते थे। My name is Kaliya, अपना नाम लिख के आ जाते थे, कालिया कक्षा छह, वो आज भी छपे के छपे हैं। यानी कि इस प्रकार का जो चित्रण है, इस प्रकार का चित्रण कौन सा चित्रण कहलाता है, भित्ति चित्रण कहलाता है। और मंडावा इसके लिए फेमस है। शायद आप लोगों ने ऐसा किया हो नहीं किया हो, मैंने ऐसा खूब किया है कि मतलब ऐसा सड़क के किनारे जब भी ऐसी कोई चुनाई उनाई होती थी, किसी के प्लास्टर होता था, मैं वहां जाके मेरा नाम लिख के आ जाता था। उस समय मैं कक्षा छह में, आज भी कक्षा छह में ही हूँ, मतलब परमानेंट जो है, परमानेंट वहां पर क्या कर रखा है, स्थायीकरण कर रखा है। तो इस प्रकार की पेंटिंग जो है प्यारे विद्यार्थियों, कौन सी पेंटिंग कहलाती है, भित्ति चित्रण की पेंटिंग कहलाती है। अगला प्रश्न देखिएगा, कांस्टेबल 2008 में भित्ति चित्र की दृष्टि से राजस्थान का कौन सा क्षेत्र संपन्न है? अगर आपको मंडावा, झुंझुनू वगैरह नहीं मिले तो ऐसी स्थिति में अपन किसका चयन करेंगे? देखिएगा, आप रोया नहीं करो। आ, हाँ सभी आप देखो ऐसे क्या है, सब बढ़िया है, सब सुंदर होते हैं, सब अच्छे हैं। आप सभी हमारे लिए तो आप सभी बहुत सुंदर हो। मैं आप लोगों को देख नहीं पा रहा हूं, लेकिन यहीं से अनुभव कर पा रहा हूं कि कितना सोना आपको ईश्वर ने बनाया है। बिल्कुल कोटा बूंदी, यानी कि अगर जो है कभी भी अगर शेखावाटी क्षेत्र तो भित्ति चित्रों के लिए फेमस है ही, शेखावाटी में झुंझुनू है ही, झुंझुनू में मंडावा है ही, लेकिन अगर ये मंडावा, झुंझुनू, शेखावाटी नहीं आए तो बाकी चित्रशैली पूछे तो बाकी चित्रशैली में कोटा व बूंदी चित्रशैली, ये भी किसके लिए फेमस है, तो ये भी भित्ति चित्रण के लिए फेमस है। भित्ति चित्रों के लिए और कौन फेमस है, तो मेन तो आप ध्यान रखना मंडावा और ये जो मंडावा तहसील वगैरह ये जो क्षेत्र है, नवलगढ़ तहसील, ये सारी की सारी जो जगह है ये भित्ति चित्रण के लिए फेमस है। लेकिन अगर वो नहीं आता है तो ऐसी स्थिति में अपने को कोटा बूंदी का चयन करना है। भित्ति चित्रण की दृष्टि से कहां की हवेलियां प्रसिद्ध है? देखो हवेलियां आ गई है कि कौन सी जगह जो है, ये भी कांस्टेबल 2008 का है कि भित्ति चित्रण के लिए कहां की हवेलियां प्रसिद्ध है। यहां पर आपको हवेलियों के नाम बताने हैं और हवेलियों के नाम अभी मैंने आपको बता दिए हैं कि कहां की हवेलियां जो है भित्ति चित्रण के लिए फेमस है। तो बिल्कुल उमेद सिंह, हाँ बिल्कुल अपने बूंदी चित्र शैली के जो है स्वर्णकाल माना जाता है उमेद सिंह का काल। तो देखिएगा कल मैं आपके सामने और राजस्थानी चित्र शैलियों के जितने हार्ड से हार्ड क्वेश्चन बनेंगे वो सारे क्वेश्चन आपके लिए लेकर आऊंगा। कल अपन राजस्थानी चित्र शैलियों के सारे क्वेश्चन कंप्लीट कर लेंगे जो पूछे जा सकते हैं या जितने महत्वपूर्ण क्वेश्चन हैं। आज केवल परीक्षा के क्वेश्चन है सारे के सारे।
बिल्कुल शेखावाटी, सभी सही बता रहे हो। शेखावाटी चित्र शैली जो है, शेखावाटी की जो हवेलियां है, नहीं जैसलमेर नहीं होगा, शेखावाटी। कुछ विद्यार्थी इसमें जैसलमेर बता रहे हैं, तो देखिए प्यारे विद्यार्थियों जैसलमेर नहीं होगा। शेखावाटी की जो हवेलियां हैं, शेखावाटी की हवेलियां किसके लिए फेमस है? तो भित्ति चित्रण के लिए फेमस है। भित्ति चित्रण के लिए कहाँ की हवेलियां प्रसिद्ध है? तो शेखावाटी की। उस्ताद कहलाने वाले चित्रकार किस भित्ति चित्र में, भित्ति चित्र किस नगर में बनाए गए? ये ईओ 2008 और आरएस 2000 में पूछा हुआ क्वेश्चन है। तो देखिएगा बड़े बड़े एग्जाम में पूछे हुए क्वेश्चन है, आरएस जैसे एग्जाम में पूछे हुए सारे क्वेश्चन है, इतने सरल सरल। चूरू, अजमेर, जोधपुर, बीकानेर, जल्दी से जवाब दीजिएगा उस्ताद। और उस्ताद क्या होता है मैं इसके बारे में भी आपको बताऊंगा कि उस्ताद होते क्या हैं, उस्ताद के बारे में भी अपन वर्णन करने वाले हैं, लेकिन एक बार इसका चयन कर लीजिएगा आप लोग। बीकानेर, देखिएगा बिल्कुल सटीक सा जवाब दिया है, ये आप लोग समझ लीजिएगा उस्ताद के बारे में। आ, ये हमारा जो है ये अपना क्या है, भारत है, और यहाँ पे ये अपना कौन सा राज्य है, राजस्थान, और यहाँ पे क्या है, बीकानेर, और इधर क्या है, लाहौर। एक बार क्या होता है, बीकानेर के एक राजा है जिनका नाम है अनूप सिंह जी। ये अनूप सिंह जी क्या करते हैं, लाहौर घूमने के लिए जाते हैं। लाहौर घूमने के लिए जाते हैं, इन्होंने एक टेबल देखी। क्या देखी? लाहौर में एक टेबल देखी, और टेबल के ऊपर जो है ये टेबल है, मान लीजिए ये टेबल इन्होंने देख ली। इस टेबल के ऊपर जो है, इस टेबल के ऊपर इन्होंने एक कला पड़ी हुई देखी, और कौन सी कला पड़ी हुई देखी इन्होंने, तो यहां पर इन्होंने उस्ता कला देखी। और जैसे इन्होंने उस्ता कला देखी, इनको ये कला अच्छी लगी। इन्होंने सोचा यार कला वाला ठीक है, एक काम करो कला को उठाओ। कला को उठा इन्होंने खुलिया में रख दी। एक खुलिया में इन्होंने कला को रख दिया। खुलिया में समझते हो ना, जेब किसमें रख दिया, खुलिया में रख दिया। अब ये कला को उठाकर जो है जेब में रखकर यहां से रवाना होते हैं। अब ये सोचते हैं यार कला तो ले जा रहे हैं, लेकिन अगर कलाकार नहीं होंगे तो ये कला किस काम की। दो चार पांच व्यक्ति यहाँ से और पकड़ लिए, यानी कि उस्ता परिवार के जितने भी व्यक्ति थे, हिसामुद्दीन उस्ता, दो चार और खुलिया में भर दिया, रुकमुद्दीन ने भर दिया, हिसामुद्दीन ने भर लिया। इनको लेकर ये कहाँ आ गए, राजस्थान में आ गए। और राजस्थान में आकर इन्होंने बीकानेर में इस उस्ता कला को विस्तृत किया। और इस उस्ता कला में क्या होता है, ऊंट की खाल पर चित्रण होता है। ऊंट की खाल पर सोने का बहुत सूक्ष्मतम चित्रण किया जाता है। और इसके जो कलाकार होते हैं वो कलाकार क्या कहलाते हैं, तो कलाकार कहलाते हैं उस्ताद। इसके जो कलाकार होते हैं वो कलाकार कहलाते हैं उस्ताद। और हिसामुद्दीन उस्ताद जो है, हिसामुद्दीन उस्ताद इसके सबसे बड़ा कलाकार है। इनके बारे में कई बार एग्जाम में पूछा हुआ है। दो परिवार इस बीकानेर चित्र शैली के लिए जाने जाते हैं, एक तो मथेरण परिवार और मथेरण जैन परिवार है। इसके अलावा एक उस्ता परिवार है, ये एक मुस्लिम परिवार है जिनको कहां से लेकर आए थे, तो लाहौर से लेकर आए थे। और लाए कौन थे, तो ये अनूप सिंह जी लेकर आए थे। यानी मोस्ट इंपोर्टेंट, अनूप सिंह जी लाहौर से कौन सी कला लेकर आए थे, उस्ता कला, जिसमें क्या होता है, ऊंट की खाल पर सोने का सूक्ष्म चित्रांकन होता है। और इसका सही विकल्प होगा बीकानेर। बिल्कुल आप सभी ने सही विकल्प दिया है, बीकानेर इसका सही जवाब है।
पिछवाइयों का चित्रण मुख्य विषय है। पिछवाइयों का जो चित्रण है मुख्य विषय है। आरपीएससी 2010 का है। हाथियों की लड़ाई, प्रणय लीला, श्री कृष्ण लीला, युद्ध आरंभ। यानी कि पिछवाइयों में जो चित्रण किया जाता है वो मुख्य रूप से चित्रण किसका होता है? पिछवाइयां आपने देखी होगी, यानी कि ये जो मंदिर है, ये मंदिर मान लीजिएगा भगवान श्री कृष्ण का मंदिर है। ये मंदिर किनका है? तो ये मंदिर है भगवान श्री कृष्ण का मंदिर है। ये मंदिर हो गया अपने भगवान श्री कृष्ण का मंदिर। अब इस भगवान श्री कृष्ण के मंदिर में यहां मान लीजिए ये भगवान श्री कृष्ण की मूर्ति है। ये क्या है? भगवान श्री कृष्ण की मूर्ति है। इस मूर्ति के पीछे की जो दीवार है, इस पीछे की दीवार के ऊपर भगवान श्री कृष्ण का जो चित्रण किया जाता है वो भगवान श्री कृष्ण का चित्रण क्या कहलाता है? तो मंदिर में भगवान श्री कृष्ण के पीछे का चित्रण, मंदिर में भगवान श्री कृष्ण का, श्री कृष्ण के पीछे का चित्रण, पीछे का जो चित्रण किया जाता है, यानी कि पीछे का चित्रण होता है, इसलिए इनका नाम क्या पड़ा? पिछवाइयां। पीछे चित्रण किया जाता है और पीछे चित्रण करने के कारण इसे क्या कहा जाता है? पिछवाइया। और जिसमें चित्रण जो होता है प्यारे विद्यार्थियों, ये मूर्ति भगवान श्री कृष्ण के बाल स्वरूप की है। तो यहां पर जितना आपको चित्रण देखने को मिलेगा, अगर आप नाथद्वारा जाओगे और नाथद्वारा में श्री नाथ जी की जो मंदिर में जाओगे तो वहां पर आपको भगवान श्री कृष्ण के बाल स्वरूप की, यानी कि उनकी बाल लीलाओं के चित्रण मिलेंगे। क्योंकि भगवान श्री कृष्ण ने बाल लीलाएं बहुत ज्यादा रची थी, बाल काल में उन्होंने बहुत ज्यादा घटनाएं, ऐसी घटनाएं घटित हुई थी उनके काल में, तो उनका जीवन चित्रण इसमें देखने को मिलता है। राजस्थान में भित्ति चित्रों का चीर काल तक जीवित रखने के लिए, मतलब अब तक का सबसे टॉप वाला क्वेश्चन है ये भी, लंबे आयु तक जो है, लंबे काल तक उन्हें जीवित रखने की जो आलेखन पद्धति होती है उसे क्या कहते हैं? फड़ कला कहते हैं, सांझी चित्रण कहते हैं, मांडना कहते हैं या आरआईएस कला कहते हैं। आरपीएससी सेकंड ग्रेड 2010 का बहुत ही सुंदर सा क्वेश्चन है ये, और ये प्रश्न आएगा इस बार। ये प्रश्न जो है, इस प्रकार के प्रश्न सबसे ज्यादा पूछे जाते हैं। बिल्कुल आरआईएस कला, सभी विद्यार्थी इसमें सही बता रहे हैं, आरआईएस कला, बिल्कुल डी। आरआईएस कला जो है ये सबसे लंबे समय तक, देखिएगा फड़ कला जो है कपड़े के ऊपर होती है और फड़ कला कपड़े के ऊपर होती है, इसलिए जो है ये क्या होती है, जल्दी जीर्ण क्षीर्ण हो जाती है, फट जाती है। सांझी कला जो है ये भी ऐसे बनाई जाती है केले के पत्तों से, इनसे, तो ये भी फट जाती है। मांडने अपन रंग से इनसे बनाते हैं तो ये भी जो है धीरे धीरे रंग उखड़ जाते हैं, रंग खत्म हो जाते हैं। रंग ज्यादा से ज्यादा कितने साल चल जाएगा? दो साल चल जाएगा, पांच साल चल जाएगा, बीस साल चल जाएगा, लेकिन धीरे धीरे रंग भी खत्म हो जाता है, कपड़ा गल जाता है, फट जाता है। सांझी चित्रण जो होता है ये भी केले के पत्तों पर इन पर होती है तो ये भी खराब हो जाती है। लेकिन आरआईएस कला जो है ना ये बहुत लंबे समय तक टिकी रहती है, सबसे लंबे समय तक इसको जो है दीर्घ काल तक जीवित रखा जा सकता है। इस पद्धति को क्या कहते हैं? आरआईएस कला कहते हैं।
पिछवाई कलाकृति में बने चित्र उद्भुत हैं, यानी कि ये तो अभी आपने देखा था भगवान श्री कृष्ण के जीवन से संबंधित है, आर एस 2003 का क्वेश्चन है। निम्नलिखित में से कौन सा चित्रकार बीकानेर चित्र शैली से जुड़ा हुआ नहीं है? यह आप लोगों के लिए मस्त वाला क्वेश्चन है। कौन सा चित्रकार जो है, कौन सा चित्रकार ऐसा चित्रकार है जो बीकानेर चित्र शैली से जुड़ा हुआ नहीं है? ये कॉलेज व्याख्याता HISTORY 2014 और 2016 में पूछा हुआ क्वेश्चन है। हाँ, आर I S या आला गिला, बिल्कुल सही बता रहे हो। डी नानक राम, डी बता रहे हैं, नानक राम बता रहे हैं। चलो देखते हैं क्या इसका नाम होगा, तो हाँ बिल्कुल डी। चलो देखिएगा इसका क्या होगा, बिल्कुल नानक राम। नानक राम जो है, नानक राम नहीं थे, क्योंकि जय किशन मथेरण, मैंने आपको क्या बताया था, बीकानेर चित्रशैली में दो परिवार थे, एक परिवार था मथेरण जैन परिवार और एक परिवार था उस्ता परिवार, यानी कि ये मुस्लिम परिवार था। तो रामलाल, अली हसन, शाह मोहम्मद, अबू हमीद, हिसामुद्दीन, जय किशन, ये सारे के सारे जो है, ये सारे के सारे चित्रकार कहां पे थे, बीकानेर चित्रशैली में। जय किशन मथेरण नाम से ही पता चल रहा है, मैंने अभी बताया मथेरण परिवार था, मुस्लिम परिवार थे, शाह मोहम्मद थे, अबू हमीद थे, कौन नहीं थे, तो ये नानक राम जी यहां पर नहीं थे। बिल्कुल डी, अर्जुन कह रहे हैं डी होगा सर, 200% बिल्कुल सही है। बीकानेर के मथेरण समुदाय के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प जो है असत्य है? इसमें जो है ना एक गलत है, इसमें जो है आपको मिलान करना है। चलो गलत नहीं है, इसमें यह पूछा जा रहा है बीकानेर के मथेरण समुदाय के संबंध में कथनों को सावधानी से पढ़िए और जवाब दीजिएगा। नीचे आपके सामने चार विकल्प दिए गए हैं, उनमें से आपको चयन करना है। कॉलेज व्याख्याता, ये तो जीके 2014 और 2016 में ये भी कॉलेज व्याख्याता में पूछा हुआ क्वेश्चन है। हाँ नानक राम जी जो है ये जोधपुर से लिखे, बिल्कुल। बीकानेर चित्रशैली के विकास में इनका प्रचुर योगदान। महाराजा अनूप सिंह के काल में मथेरण समुदाय को संरक्षण मिला। मथेरण विशेषकरण शासकों के व्यक्तिगत चित्र उकेरने के लिए जाने जाते हैं। मथेरण जो अपने आप को महात्मा भी कहते हैं, वे एक जैन समुदाय से संबंधित हैं। उपयुक्त में से कौन सा कथन सही है? एक दो सही है, एक दो तीन सही है, केवल दो तीन सही है, या सभी सही है? इसमें से कौन सा सही है? सभी सही है, ऑल डी सही है। बिल्कुल देखिएगा बीकानेर चित्रशैली के विकास में इनका प्रचुर योगदान, अभी बताया मैंने मथेरण परिवार का सबसे बड़ा योगदान रहा है, बिल्कुल सही है। महाराजा अनूप सिंह के काल में मथेरण समुदाय को संरक्षण मिला, उस्ता परिवार और मथेरण दोनों को अनूप सिंह के काल में संरक्षण मिला है। मथेरण विशेषकरण शासकों के व्यक्तिगत चित्र उकेरने के लिए, बिल्कुल राजाओं के चित्र जो ना, यहाँ के जो राजा होते थे, व्यक्तिगत शासक होते थे, उनके चित्र उकेरने के लिए फेमस थे। और मथेरण जो है एक जैन समुदाय है, जैन परिवार है, इसके बारे में अपन ने कल भी देखा था। तो सभी जो है, सभी के सभी सही हैं। तेईसवां क्वेश्चन सभी विद्यार्थियों ने सही कर दिया है, शाबाश।
किस चित्र शैली में मत्तीराम चरित्र 19वीं शताब्दी की हिंदी साहित्य रचना रसराज का चित्रण हेतु विषय के रूप में प्रयोग किया गया है? बहुत ही मस्त क्वेश्चन है। रसराज का चित्रण हेतु विषय के रूप में प्रयोग किया गया है। मारवाड़, मेवाड़, बूंदी, अलवर, ये भी जो है कॉलेज व्याख्याता का क्वेश्चन है। हाँ सभी हो गया। अगले क्वेश्चन पर आ जाएगा। किस चित्र शैली में मत्तीराम चरित्र 19वीं शताब्दी के हिंदी साहित्य रचना रसराज का चित्रण हेतु विषय के रूप में प्रयोग किया गया है? मारवाड़ चित्र शैली, मेवाड़ चित्र शैली, बूंदी चित्र शैली या फिर अलवर शैली? बिल्कुल, गुड आफ्टरनून। चलो देखिएगा इसका सही विकल्प क्या होगा। बिल्कुल इसका जो है सही विकल्प होगा मारवाड़। बिल्कुल मारवाड़ जो है, मारवाड़ इसका सही विकल्प होगा। मारवाड़ चित्र शैली से ये संबंधित है। ए इसका सही विकल्प होगा मारवाड़। अगला देखिएगा, मारवाड़ शैली में रागमाला चित्रावली 1623 में किन्होंने लिखी? एलएसए 2016 में क्वेश्चन आया था। देखिए थोड़ी देर पहले ही इस क्वेश्चन के बारे में जिक्र हुआ था, एक बार अपने दिमाग को वापस घुमाइएगा। रागमाला के बारे में मैंने बताया था, तीन जगह अपने को रागमाला ग्रंथ का वर्णन मिलता है। एक रागमाला का वर्णन चावंड में मिलता है, एक बूंदी में मिलता है और एक इसके अलावा जो है मारवाड़ में मिलता है। और मारवाड़ में 1623 में, मेवाड़ में सोलह सौ पांच छह में लिखा गया था, यहाँ पे 1623 में लिखा था। और किन्होंने लिखा था? तो वीर जी ने लिखा था। बिल्कुल सभी विद्यार्थी सही बता रहे हैं, वीर जी जो है, वीर जी। सी इसका सही विकल्प होगा 25वें का। सीताराम, बदन सिंह, नानक राम चित्रकार किस चित्रकला से संबंधित थे? ओह, सीताराम, बदन सिंह, नानक राम चित्रकार जो है, चित्रकार किस चित्रकला से संबंधित थे? ये सेकंड ग्रेड 2017 का क्वेश्चन है। किस चित्रकला के जो है सारे के सारे चित्रकार थे? सीताराम, ना, बदन सिंह, नानक राम। जोधपुर शैली, नाथद्वारा शैली, किशनगढ़ शैली या बीकानेर शैली, किससे संबंधित थे? हाँ बिल्कुल वीर जी होंगे। अगला क्वेश्चन आ चुका है, अगले क्वेश्चन का जवाब दीजिएगा। 26वें क्वेश्चन किस शैली से संबंधित है? छब्बीसवें में ए, पच्चीसवें में तीसरा। हाँ बिल्कुल, हाँ शीला मेघवाल जी बिल्कुल पच्चीसवें में तीसरा। अगले क्वेश्चन पर आ जाइए। जोधपुर, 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 जोधपुर ए बता रहे हैं, इसमें सभी जोधपुर बता रहे हैं, कुछ विद्यार्थी किशनगढ़ भी बता रहे हैं। देखिएगा बिल्कुल जोधपुर जितने विद्यार्थी बता रहे हैं बिल्कुल जोधपुर शैली से संबंधित है। नानक राम, बदन सिंह, सीताराम, इन सबका जो संबंध है किससे है? जोधपुर से है।
गोपाल उदय हुक्मा जीवन चित्रकला की किस शैली से संबंधित है? ये जो है गोपाल उदय हुक्मा जीवन चित्रकला की शैली से संबंधित है। ये क्वेश्चन आप लोगों के लिए जो है इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन का जो है जवाब आप सभी विद्यार्थी सर्च करना और इसका जवाब जो है आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करना कि कौन सा इसका सही विकल्प होगा। तो आज के लिए अपन यहीं विराम करते हैं। ये हमारे आज के महत्वपूर्ण प्रश्नों की श्रृंखला थी। इसका जवाब जो है आप लोगों के बीच कल इसका पूरा विस्तृत वर्णन करूंगा। आज यहीं विराम करते हैं, मिलते हैं अपन एक शॉर्ट ब्रेक के बाद। धन्यवाद सभी प्यारे विद्यार्थियों का। और कल मैंने आप लोगों को कहा था कि एक छोटी सी क्लास अपन जो है उस पे लेंगे अभिज्ञान ई वर्ल्ड के ऊपर। तो प्यारे विद्यार्थी, उस चैनल का नाम जो है अभिज्ञान वर्ल्ड रखा गया, ई वर्ल्ड नहीं है, अभिज्ञान वर्ल्ड के नाम से है। और वो जो है चैनल कल ही बना था, तो उस चैनल पे 24 घंटे के अंदर लाइव क्लास नहीं आ सकती थी, इसलिए वो क्लास नहीं हो पाई थी थ्योरी की। तो आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद और आपको हुई ये सुविधा के लिए हमें खेद है। सभी विद्यार्थी इसे लाइक करें और अभिज्ञान वर्ल्ड के नाम से जो है आपको चैनल मिलेगा, उसके ऊपर जो है आपको सारी की सारी चीजों के नोटिफिकेशन मिल जाएंगे। जो भी आपको थ्योरी वगैरह जो भी क्लास होगी तो उस पर होगी। तो बहुत बहुत धन्यवाद सभी प्यारे विद्यार्थियों का। जय हिंद, जय भारत।